Hello friends, early nineties में गांधी जी ने एक एक्सपेरिमेंट शुरू किया जिसमें यंग लड़के लड़कियां एक साथ नंगे सोते थे। इनफैक्ट गांधी जी खुद इस एक्सपेरिमेंट का हिस्सा थे। कई बार तो वो अपनी ग्रैंड नीसेस आभा और मनु के साथ नंगे सोए थे। अब गांधी जी ने ये इसीलिए किया ताकि वो खुद को दिखा सके कि उनका अपनी इच्छाओं हवस पर कितना सेल्फ कंट्रोल है। क्या? यस, मुझे भी ये उतना ही अजीब लगा जितना आपको लग रहा है। गांधी जी के कई और ऐसे डार्क सीक्रेट्स हैं जिन्हें बहुत ही कम लोग जानते हैं। स्कूल में हमें जो पढ़ाया गया वो आधा अधूरा सच है, बट जैसे हर सिक्के के दो पहलू होते हैं उसी तरह गांधी जी की एक डार्केस्ट साइड थी। तो आइए आज की वीडियो में हम मोहनदास करमचंद गांधी के डार्क सीक्रेट्स जानते हैं। क्या वो महात्मा थे या महात्मा का टैग उन पर थोपा गया? शायद ये वीडियो देखने के बाद कई लोग उनसे नफरत करने लगेंगे। गांधी जी का जन्म दो अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को गुजरात में हुआ था। तेरह साल की एज में उनकी शादी कस्तूरबा गांधी से हुई थी। वो अपनी बुक में लिखते हैं कि उनकी सेक्स लाइफ बहुत नॉर्मल थी और वो रंगीले मिजाज के थे। शादी के बाद स्कूल में उनका ध्यान सेक्स लस्ट पर ही होता था और इसी के चलते सोलह साल की एज में उन्हें अपने बीमार पिता करमचंद गांधी को छोड़ना पड़ा। अब ये कहना बहुत ही अजीब होगा कि उनके पिता की डेथ तब हुई जब गांधी जी वाइफ के साथ सेक्स कर रहे थे और इस चीज के लिए वो खुद को दोष देते रहे कि सेक्स हवस के चलते वो अपने पिता को बचा नहीं सके। और इस घटना के बाद गांधी जी ने ब्रह्मचर्य रहने का सोचा। अर्ली नाइन्टीज में उन्होंने एक आश्रम बनाया जहां वो अब तक का सबसे अजीब सेक्स एक्सपेरिमेंट करने वाले थे। इस आश्रम में यंग लड़के लड़कियां एक साथ नंगे सोते और नहाते थे, बट इस एक्सपेरिमेंट का एक रूल था कि वो नेक्ड सोएंगे, बट अगर किसी ने गंदी बात की या सेक्सुअली एक्साइटेड हुए तो उन्हें पनिशमेंट मिलती थी। आगे चल के ये एक्सपेरिमेंट काफ़ी सालों तक चला। इनफैक्ट गांधी जी खुद जवान लड़कियों के साथ नंगे सोते थे और इसमें उनकी ग्रैंड निशेस मनु, आभा और उनके पर्सनल डॉक्टर सुशीला नायर भी शामिल थी। ये कितना अजीब एक्सपेरिमेंट था। मनु और आभा, जिन्हें गांधी जी की वॉकिंग स्टिक कहा जाता था, वो उन्हीं के साथ नंगे सोते थे। यहाँ ये सवाल आता है कि गांधी जी ऐसा कर क्यों रहे थे? तो उनके अकॉर्डिंग ये एक मेंटल टेस्ट था। गांधी जी ने अपने ब्रह्मचर्य में चालीस साल तक सेक्स नहीं किया था, तो अगर वो नंगी लड़कियों के साथ सोएंगे बट सेक्सुअली अट्रैक्ट नहीं होंगे तो ये एक तरीका होगा जिससे वो खुद को साबित कर सकते हैं कि उनका अपनी इच्छाओं पर कितना सेल्फ कंट्रोल है। उनके अकॉर्डिंग किसी भी आदमी में ये सेल्फ कंट्रोल तब आती है जब वो सुंदर लड़कियों के साथ नंगे सोए, बट कोई सेक्सुअली एक्टिविटी या एक्साइटेड ना हो। बट यहाँ पर ये दूसरा सवाल आता है कि गांधी जी ये साबित करना क्यों चाहते थे? तो उनका मानना था कि हिंदू मुस्लिम में जो वायलेंस, दंगे हो रहे थे वो उनकी नाकामयाबी की वजह से थे। तो ये एक्सपेरिमेंट एक तरीका होगा जिससे वो अपनी खामियां इंक्लूडिंग सेक्स दूर कर सके। क्या? I know ये तरीका बहुत ही अजीब है। वैसे गांधी जी के सेक्स पर विचार थोड़े अजीब ही थे। जैसे उनका मानना था कि सेक्स का मकसद सिर्फ बच्चे पैदा करना होता है, ना कि प्लेजर, ना कि संतुष्टि। इसीलिए लड़कों को सेक्स से दूर रहना चाहिए और अपने अंदर का जानवर को कंट्रोल करना चाहिए। खैर, गांधी जी और उनके सेक्स पर विचार सबसे अलग ही थे। कई लोगों का मानना था कि गांधी जी एंटी हिंदू थे। वैसे वो खुद को हिंदू बताते थे, बट नाइनटीन थर्टी एट में मोहम्मद अली जिन्ना के रिक्वेस्ट करने पर उन्होंने अपने मैनिफेस्टो में वंदे मातरम नेशनल सॉन्ग को बैंड कर दिया। ये सॉन्ग हर इंडियन के लिए कितना इम्पोर्टेंट है ये तो आप जानते ही होंगे। बट गांधी जी यहाँ तक भी नहीं रुके। साल नाइनटीन फोर्टी में उन्होंने कांग्रेस मैनिफेस्टो पास करवाया, जिसमें कांग्रेस का कोई भी मेंबर अपने स्पीच में वंदे मातरम नहीं बोलेगा। इसके बाद गांधी जी ने कई और ऐसी चीज़ें करी जो एंटी हिंदू थी। उनके दिल में मुस्लिमों के लिए प्यार झलकने लगा। वो डिमांड करने लगे कि हिंदू रेफ्यूजीज ने दिल्ली में जिस मस्जिद पर कब्जा किया है उसे छोड़ दे, इसके लिए वो मरते दम तक लड़ते रहेंगे। बट उन्होंने कभी एक शब्द भी नए बने पाकिस्तान के बारे में नहीं बोला, जहां हिंदुओं को मारा और उन्हें टॉर्चर किया जाता था। इसके अलावा कई स्कॉलर्स का मानना था कि वो महान हिंदू राजाओं से, स्पेशली छत्रपति शिवाजी महाराज से नफरत करते थे। स्पेशली मुस्लिमों को खुश करने के लिए शिव भवानी बुक बैंड करा दी, जिसमें मुस्लिम रूलर्स की सच्चाई बताई थी। सिक्स्थ अप्रैल नाइनटीन फोर्टी सेवन में उन्होंने अपने स्पीच में ये कहा कि अगर मुस्लिम्स हिंदुओं को मारना और ख़त्म करना चाहे तब हिंदुओं को चुपचाप अपनी मृत्यु स्वीकार कर लेनी चाहिए। इसके अलावा गांधी जी के कई और विचार थे जो हिंदुओं के अगेंस्ट और मुस्लिमों के सपोर्ट में थे। कई लोग मानते थे कि गांधी जी ढोंग करते थे, क्योंकि जब उनकी wife Kasturba Gandhi pneumonia disease से सफ़र कर रही थी, जिसे क्योर करने के लिए पेनिसिलिन वैक्सीन चाहिए था, बट गांधी जी ने वाइफ को ये वैक्सीन लेने से मना कर दिया क्योंकि इसमें एलाइन ड्रग था, और कहा कि भगवान पर भरोसा रखो, भगवान सब ठीक कर देंगे। बट अनफॉर्चुनेटली ट्रीटमेंट ना होने से कस्तूरबा गांधी की डेथ हो गई।
और इसके कुछ हफ्तों बाद गांधी जी बीमार पड़ गए, उन्हें मलेरिया हो गया था। तब डॉक्टर ने क्यूनाइन मेडिसिन प्रेस्क्राइब किया जो एक एलाइन ड्रग था। तब गांधी जी का भगवान पर से विश्वास गायब हो गया और वो डॉक्टर के अकॉर्डिंग ट्रीटमेंट करवाने लगे, यानी वो एलाइन ड्रग वाली मेडिसिन लेने लगे। यानी अपनी बारी भगवान पर से भरोसा गायब और वाइफ के टाइम भगवान पर भरोसा रखो, गजब की हिपोक्रेसी ना। अब वो तो गांधी जी हैं, कुछ भी कर सकते हैं। कई स्कॉलर्स का मानना है कि गांधी जी कास्ट सिस्टम को सपोर्ट करते थे। यस, क्योंकि वो अपने साथ दो पेपर रखते थे, एक में इंग्लिश में लिखते थे और दूसरे में गुजराती में। इंग्लिश वाले पेपर में वो कास्ट सिस्टम, भेदभाव, छुआछूत के खिलाफ थे, वहीं गुजराती पेपर में वो इन सभी चीज़ों को सपोर्ट करते थे। I don't know अब गांधी जी ऐसा क्यों करते थे। गांधी जी के लाइफ की कई और ऐसी सच्चाइयां हैं जिसे बताते बताते ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, जिसे हम कभी किसी और वीडियो में समझेंगे। अब गांधी जी के ये डार्क सीक्रेट्स जानकर क्या आप उन्हें महात्मा मानेंगे? Let me know in the comment section. और प्लीज़ इस वीडियो से कोई भी ऑफेंड मत होना, ये वीडियो जस्ट एजुकेशनल पर्पस के लिए बनाई गई है। मैं जस्ट आपको वो बताना चाहता हूँ जो हमें स्कूल कॉलेज में नहीं बताया गया Mahatma Gandhi जी के बारे में। तो अगर आपको ये वीडियो और हमारा काम अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे like and share and channel को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि आपके सपोर्ट से हमारा चैनल तभी ग्रो होगा।